अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट और नॉलेज से भरपूर चैप्टर पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है aaryabhattaurtaregna। ये आप लोगों के क्लास टेंथ के उर्दू के दरख्शा की किताब का चैप्टर नंबर 11 है। ग्रहण क्यों लगता है, कैसे लगता है, चंद्र ग्रहण और सूरज ग्रहण क्या है, ये सारी चीज़ें हम लोग आज के इस वीडियो में और इस चैप्टर में जानेंगे। ठीक है, तो हर एक एक पॉइंट जो मैं आप लोगों को बताऊंगी ध्यान से सुनिएगा और समझिएगा। ठीक है, बिना स्किप किए अंत तक वीडियो को देखिए, हर एक एक पॉइंट आप लोगों को समझ में आएगा। ठीक, तो सबसे पहले aaryabhatt के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं। aaryabhatt को जहाँ तक मेरा अनुमान है आप लोग जानते होंगे, कुछ खास तो इनके बारे में जानते ही होंगे, नहीं जानते हैं तो आज जान लीजिए, मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ। देखिए, aaryabhatt ना दुनिया के मशहूर साइंटिस्टों में से एक है। साइंटिस्ट को उर्दू में बोला जाता है साइंसदां और हिंदी में बोला जाता है वैज्ञानिक। तो aaryabhatt एक साइंटिस्ट थे, ठीक है, दुनिया के मशहूर साइंटिस्ट में से एक। और ताज्जुब की बात यह है ना कि जो इन्होंने खोज की, जो इन्होंने रिसर्च किया, आज से डेढ़ हज़ार साल पहले कर दिए थे। अभी के जो वैज्ञानिक है, अभी के साइंटिस्ट है, जो अभी खोज करते हैं ना, ये खोज जो है आज से डेढ़ हज़ार साल ये पहले कर दिए थे। ये सबसे बड़ी बात है, इनकी सबसे बड़ी खूबी है। ठीक है, इन्होंने ही ज़ीरो का आविष्कार किया था, शून्य का। जो आप लोग ज़ीरो लिखते हैं ना, ज़ीरो वन डबल ज़ीरो या फिर ज़ीरो लिखते हैं, उसकी आविष्कार जो है aaryabhatt ने ही की थी। यहाँ तक कि डेसिमल पॉइंट जो आप लोग लिखते हैं, दशमलव वन पॉइंट टू थ्री पॉइंट देते हैं ना, तो उसका भी आविष्कार जो है aaryabhatt ने ही किया था। ठीक है, यहाँ तक कि दुनिया को ये भी नहीं मालूम था कि पृथ्वी जो है वो गोल है। पहले के ज़माने में पहले के लोग जो है वो ये समझते थे और ये जानते थे कि पृथ्वी जो है वो चपटी है, लेकिन aaryabhatt ही वो पहले वैज्ञानिक है, पहले साइंटिस्ट है जिन्होंने साबित कर दिया, अपने उन्हें उन्होंने रिसर्च किया, जांच पड़ताल की, खोज की और उसके बाद से इन्होंने अपने रिसर्च से साबित कर दिया कि पृथ्वी का जो आकार है वो चपटा नहीं बल्कि गोल है। यहाँ तक कि aaryabhatt ने मशहूर साइंटिस्ट जिनका नाम है पाइथागोरस, उनकी भी रहनुमाई की थी, मतलब उनको राय देते थे कि इस तरह काम कीजिए। ठीक है, पाइथागोरस जो है अक्सर aaryabhatt से राय ले लिया करते थे, कोई भी जांच रिसर्च करते थे ना तो aaryabhatt से वो राय लिया करते थे। तो सोचिए, पाइथागोरस जो कि मशहूर साइंटिस्ट हैं, उनसे उनको भी ये राय दिया करते थे। और सबसे बड़ी बात ये है कि इन्होंने ग्रहण के बारे में बताया है, ग्रहण क्या है, क्यों है, कैसे लगता है और उसके बाद से कितने प्रकार के ग्रहण होते हैं। जो साइंटिस्ट अभी रिसर्च करते हैं ना, अभी रिसर्च कर रहे हैं, मतलब खोज कर रहे हैं, वो खोज, वो रिसर्च इन्होंने आज से डेढ़ हज़ार साल पहले कर दी थी। ये सबसे बड़ी बात है। और डेढ़ हज़ार साल पहले ही इन्होंने बता दिया था कि ग्रहण क्यों लगता है, कैसे लगता है और कितने प्रकार के ग्रहण हैं। सोचिए, अभी लोग, अभी हम लोग के माइंड में जो जो ख्यालात और जो जो मतलब सवाल उठता है ना, वो सवाल इनके मतलब इनके दिमाग में आज से डेढ़ हज़ार पहले उठ गया था, डेढ़ हज़ार साल पहले उठ गया था। ठीक है, तो ये सबसे बड़ी बात है। और डेढ़ हज़ार साल पहले गुप्त दौर चल रहा था, यानी कि aaryabhatt जो है वो गुप्त दौर के हैं। गुप्त दौर मतलब समझते हैं ना, चंद्रगुप्त मौर्य का दौर। जब चंद्रगुप्त मौर्य का समय चल रहा था, चंद्रगुप्त मौर्य के दौर को ही हम लोग गुप्त दौर कहते हैं। तो गुप्त दौर में ना सबसे ज़्यादा साइंटिस्टों, विद्वानों और शिक्षक को ज़्यादा रिस्पेक्ट किया जाता था और इसीलिए हिंदुस्तान में गुप्त दौर को सुनहरा दौर भी कहा जाता है। तो वही गुप्त दौर से aaryabhatt बिलोंग करते हैं। और भी बहुत सारे aaryabhatt ने खोज की, रिसर्च की और रिसर्च करने के बाद ये किताबें भी लिखे थे। और इसीलिए जितने भी साइंटिस्ट अभी के साइंटिस्ट हैं aaryabhatt की उसी किताब से हेल्प लेते हैं। और आज जितने भी खोज होती है, जितनी भी मतलब जांच रिसर्च करते हैं आज के साइंटिस्ट, उन्हीं की किताबों से मदद लेकर करते हैं जो आज से डेढ़ हज़ार साल पहले aaryabhatt ने लिखी थी। ठीक है, तो चलिए हम लोग aaryabhatt के बारे में जान लेते हैं। इतना महान साइंटिस्ट है तो इनके बारे में तो जानना ज़रूरी ही है। ठीक है, तो देखिए aaryabhatt की पैदाइश के बारे में बात कर लेते हैं। इनकी पैदाइश कब हुई, कहाँ हुई, मतलब इसको पता लगाना बहुत बड़ा मुश्किल का काम था, लेकिन जो खोज करता है उन्होंने पता लगाया तो उनको मालूम चला कि पटना के मगरिब खगोल में चार सौ छिहत्तर ईस्वी में जो है ना उनकी पैदाइश हुई। पटना के मगरिब, मगरिब मतलब समझते हैं ना, पश्चिम, ठीक है, वेस्ट में। तो मगर, मगरिब में, पटना के मगरिब बिहार, इससे मालूम क्या चल रहा है कि aaryabhatt की पैदाइश बिहार में हुई है। ठीक है, बिहार में हुई थी और बिहार के पटना के मगरिब खगोल में, और कब, चार सौ छिहत्तर ईस्वी को। और उसके बाद से इनकी वफ़ात यानी कि इनकी मौत हुई थी पाँच सौ चौवन ईस्वी को। ये पूरी, इनकी पूरी ज़िंदगी अट्ठासी साल की थी, ये पूरा अट्ठासी साल ज़िंदा रहे थे, अट्ठासी साल की उम्र इनकी थी और वफ़ात पाँच सौ चौवन ईस्वी में हो गई। तो सोचिए आज से कितना हज़ार साल पहले ये पैदा हुए थे। ठीक है, आगे बढ़िए। पटना शहर से तीस मीटर जुनूब में मसूरी के नज़दीक Taregna में अपने तहकीकी कामों के लिए एक तजर्बागाह कायम किया था और Taregna में ही बैठकर मशहूर किताब आर्य सिद्धांत और तंत्र लिखे। देखिए पटना शहर से तीस मीटर जुनूब, ठीक है, मसूरी के नज़दीक, मसूरी के नज़दीक एक, एक Taregna नाम का जगह है। Taregna में ही इन्होंने अपना तहकीकी काम, तहकीकी का मतलब रिसर्च, जो भी खोज ये किया करते थे, रिसर्च करने के लिए इन्होंने तजर्बागाह यानी कि रिसर्च सेंटर खोला था Taregna में ही। Taregna में ही अपना रिसर्च सेंटर खोला था और उसी में बैठकर ये रिसर्च किया करते थे, खोज किया करते थे। और उसके बाद से उसी में बैठकर इन्होंने मशहूर किताबें भी लिख दी जिसका नाम है आर्य सिद्धांत और तंत्र। याद रखिएगा ये दोनों किताब का नाम, ठीक है। और आगे बढ़िए, पटना गया रेलवे लाइन में मसूरी स्टेशन का नाम Taregna रखा गया। पटना गया जो रेलवे लाइन में जो मसूरी स्टेशन है ना, मसूरी स्टेशन का नाम Taregna रखा गया। Taregna पश्चिम में सोन नदी और पूरब में पुनपुन नदी के बीच में है। याद रखिएगा Taregna जो है वो पश्चिम, पश्चिम में सोन नदी और पूरब में पुनपुन नदी के बीच में है। मतलब Taregna के पश्चिम में कौन है? तो सोन नदी, और Taregna के पूरब में कौन है? तो पुनपुन नदी। पू से पूरब, पू से पुनपुन, ठीक है। तो Taregna के पूरब में पुनपुन नदी और पश्चिम में सोन नदी, याद रखिएगा। और ये जो Taregna नाम का जगह है ना, यहाँ पर सालों भर आसमान साफ रहता है और शायद यही वजह है कि aaryabhatt ने अपना रिसर्च सेंटर, खोज रिसर्च करने के लिए अपना रिसर्च सेंटर Taregna में स्थापित किए, क्योंकि उनको मालूम था कि Taregna जो जगह है वहाँ पर सालों भर आसमान साफ रहता है और वो इसीलिए वो अपने Taregna में रिसर्च सेंटर स्थापित किए ताकि वो बैठकर वहाँ से तारों और मतलब आसमान को देखकर कुछ रिसर्च कर सके, ठीक है। तो ये भी वजह हो सकती है। और आगे बढ़िए, aaryabhatt ने 60 फीट की बुलंदी का एक टेला बनाया जिस पर बैठकर वह रात भर तारों और सैयारों के बारे में तहकीक करते रहते हैं। aaryabhatt ने ये Taregna में अपना रिसर्च सेंटर खोले थे, Taregna में जो अपना रिसर्च सेंटर खोले थे वहीं पर उन्होंने 60 फीट का 60 फीट का बुलंदी यानी कि 60 फीट की ऊंचाई का एक टेला बनाया था और जिस पर वो बैठकर रात भर तारों और सैयारों, सैयारों मतलब समझते हैं प्लानेट, तो तारों और प्लानेट के बारे में वो तहकीक किया करते थे, रिसर्च करते थे, खोज किया करते थे, वही 60 फीट के टेले पर बैठकर, ठीक है। तो ये हो गया aaryabhatt के बारे में कुछ डिटेल्स। अब ज़रा हम लोग समझ लेते हैं कि ग्रहण किसे कहते हैं, क्यों लगता है ग्रहण, कैसे लगता है और उसके बाद से ग्रहण कितने प्रकार के होते हैं। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए जरा हम लोग समझ लेते हैं कि ग्रहण किसे कहते हैं। देखिए, ग्रहण को इंग्लिश में इक्लिप्स कहते हैं, ठीक है, और हिंदी में ग्रहण कहते हैं। हिंदी और उर्दू में थोड़ा सा का प्रोनाउंसिएशन का डिफरेंस होता है। उर्दू में ग्रहण और हिंदी में ग्रहण, थोड़ा सा का डिफरेंस है, लेकिन इंग्लिश में तो इक्लिप्स होता है। तो समझिए ग्रहण किसे कहते हैं। देखिए, किसी भी प्लानेट, प्लानेट को उर्दू में सैयारा बोला जाता है और हिंदी में ग्रह बोला जाता है। तो किसी भी प्लानेट का कुछ या फिर पूरा हिस्सा दूसरे प्लानेट से ढक जाने को, या फिर आप ऐसे बोल सकते हैं कि एक प्लानेट का दूसरे प्लानेट पर परछाई पड़ने लगने को ही हम लोग कहते हैं ग्रहण। फिर से सुनिए, एक प्लानेट, एक ग्रह का दूसरे ग्रह पर परछाई पड़ना ही क्या कहलाता है? ग्रहण कहलाता है। ठीक, I think आप लोगों को समझ में आया। तो ग्रहण जो है वो दो प्रकार का होता है, एक होता है सूरज ग्रहण और एक होता है चांद ग्रहण। तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि सूरज ग्रहण किसे कहते हैं। सूरज ग्रहण को इंग्लिश में बोलते हैं सोलर इक्लिप्स और हिंदी में बोलते हैं सूर्य ग्रहण। ठीक है, तो समझिए कि सूरज ग्रहण कैसे लगता है और क्या है सूरज ग्रहण। देखिए, ये हम लोगों का सूरज है, मैं यहाँ पर बना दी हूँ सन। ठीक है, सूर्य से प्रकाश निकलता है, आप लोग जानते हैं, इसी की वजह से तो दुनिया रोशन रहती है। तो ये हम लोग का सूरज है और सूरज के चारों तरफ जो है हम लोग की पृथ्वी चक्कर लगाती रहती है। यहाँ तक कि पृथ्वी खुद घूमती भी रहती है और घूमते घूमते ये चक्कर भी लगाती रहती है, दोनों काम करती है। तो सूरज के चारों तरफ पृथ्वी चक्कर ऐसे लगाती रहती है, ऐसे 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 लगाती रहती है। और बिल्कुल उसी तरह पृथ्वी के चारों तरफ हम लोग का मून यानी कि चांद जो है वो भी चक्कर लगाता रहता है, चांद, ठीक है, ऐसे ऐसे चक्कर लगाएगा, ठीक है, पृथ्वी के चारों तरफ चक्कर लगाता ही रहता है। तो होता क्या है कि ये जो चांद है ये चक्कर लगाते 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 इस सूरज और पृथ्वी के बीच में आ टपक पड़ता है, ठीक है। जब बीच में ये चांद आ जाता है तो देखिए होता क्या है, ये जो सूरज से प्रकाश की किरणें पृथ्वी तक जा रही थी, अब इन प्रकाश की किरणों को चांद रोक लेता है और चांद की परछाई पृथ्वी पर पड़ने लगती है। और जिस देश में ये परछाई पड़ती है उस देश में बोला जाता है कि सूर्य ग्रहण लग गया है, यानी कि सूरज ग्रहण लग गया है। सूरज जो है वो कटा हुआ दिखाई दे रहा है। क्यों कटा हुआ दिखाई दे रहा है, क्यों ढका हुआ दिखाई दे रहा है, काला क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि सूरज और पृथ्वी के बीच में चांद आ गया है। जहाँ से हम मान लीजिए हम लोग यहाँ से देख रहे हैं सूरज को, तो बीच में तो चांद आ गया है, तो चांद सूरज से आने वाली प्रकाश को रोक लिया, ढक लिया है सूरज को, चांद जो है वो ढक लिया, तो इसीलिए सूरज जो है वो कटा हुआ दिखाई देता है, काला दिखाई देता है, क्योंकि बीच में चांद आ जाता है, ठीक है। तो I think आप लोगों को सूरज ग्रहण समझ में आया होगा। फिर से मैं आप लोगों को समझा दे रही हूँ कि सूरज और पृथ्वी के बीच चांद आ जाता है और सूरज से आने वाली प्रकाश की किरणों को ये चांद जो है वो रोक लेता है और चांद की परछाई पृथ्वी पर पड़ने लगती है, उसी को बोला जाता है सूर्य ग्रहण लग गया है, यानी कि सूरज ढका हुआ दिखाई दे रहा है। क्यों ढका हुआ दिखाई दे रहा है? क्योंकि चांद रोक लिया है, चांद बीच में आ गया है, इसीलिए, ठीक। तो ये हो गया आप लोगों का सूरज ग्रहण। और सूरज ग्रहण भी दो प्रकार का होता है, एक होता है जज़वी सूरज ग्रहण और एक होता है मुकम्मल सूरज ग्रहण। जज़वी सूरज ग्रहण को पार्शियल सोलर इक्लिप्स कहते हैं और मुकम्मल सूरज ग्रहण को टोटल सोलर इक्लिप्स कहते हैं। अब जरा समझिए जज़वी सूरज ग्रहण किसे कहते हैं। देखिए ये चांद बीच में आया है, ये अचानक बीच में थोड़ा ना आ गया होगा, मतलब इस तरह चलते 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 धीरे धीरे कर कर के आएगा, पहले यहाँ पर आया होगा, फिर यहाँ पर, यहाँ पर, ठीक है। तो सूरज भी पहले थोड़ा सा ढका होगा, फिर उससे ज़्यादा ढका होगा, फिर उससे ज़्यादा ढका होगा, ठीक है। तो जब सूरज जो है थोड़ा सा उसका कुछ ही हिस्सा ढका रहता है ना, उसी को बोला जाता है, उसी को बोलते हैं हम लोग जज़वी सूरज ग्रहण। जज़वी मतलब होता है कुछ हिस्सा, ठीक है। तो जब सूरज का जो है कुछ हिस्सा चांद से ढक जाता है उसी को बोलते हैं हम लोग जज़वी सूरज ग्रहण। और मुकम्मल सूरज ग्रहण यानी कि टोटल सोलर इक्लिप्स तब कहते हैं जब पूरी तरीके से सूरज को सूरज को ये चांद जो है वो ढक लेता है, ठीक है।
पहले धीरे धीरे आया था तो थोड़ा सा चा-, अ, सूरज ढका था तो उसको बोलती है हम लोग जज़वी सूरज ग्रहण। लेकिन जब पूरी तरीके से सूरज को ढक लेता है चांद, यानी कि पूरी तरीके चपेट में ले लेता है, पूरा तरीके से ढक जाता है सूरज ग्रहण चांद से, तब उसको बोलते हैं हम लोग मुकम्मल सूरज ग्रहण, यानी कि टोटल सोलर इक्लिप्स। ठीक है। और सूरज ग्रहण को कभी भी नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए, चाहे वो जज़वी सूरज ग्रहण क्यों ना हो, चाहे मुकम्मल सूरज ग्रहण क्यों ना हो, क्योंकि उस वक्त कुछ हानिकारक किरणें आती है खतरनाक, जो आँख के रोशनी को लेकर जा सकती हैं। और इसीलिए हम लोग, अ, उसके लिए सूरज ग्रहण को देखने के लिए एक अल-, अलग टाइप का चश्मा आता है, उसको पहनकर अगर आप देखना चाहते हैं तो देख लीजिए, ठीक है, लेकिन नंगी आंखों से, खुली आंखों से नहीं देखना चाहिए। अब चलिए ज़रा हम लोग समझते हैं कि चांद ग्रहण किसे कहते हैं, यानी कि लूनर इक्लिप्स किसे कहते हैं। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब देखिए चांद ग्रहण किसे कहते हैं। देखिए चांद ग्रहण को हिंदी में बोलते हैं चंद्र ग्रहण और इंग्लिश में बोलते हैं लूनर इक्लिप्स, ठीक है। अब देखिए इसमें होता क्या है कि ये जो सूरज होता है इसके चारों तरफ तो पृथ्वी चक्कर लगाती ही रहती है और पृथ्वी के चारों तरफ चांद चक्कर लगाता रहता है, ठीक है। चांद जो है इस तरह चक्कर लगाता रहता है और पृथ्वी जो है वो सूरज का चक्कर इस तरह लगाते रहती है। तो पृथ्वी जो है वो सूरज का चक्कर लगाता रहता है और चांद जो है वो पृथ्वी का चक्कर लगाता रहता है। तो होता ये है कि चांद जो है वो चक्कर लगाते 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 इधर आ जाता है इस साइड में, और चांद और सूरज के बीच में अब पृथ्वी टपक पड़ता है। अब पृथ्वी क्या करता है, सूरज से आने वाली किरणों को रोक लेता है और पृथ्वी की परछाई चांद पर पड़ने लगती है। तो हम लोग कहते हैं कि चांद जो है वो ढका हुआ दिखाई दे रहा है, काला दिखाई दे रहा है। क्यों? क्योंकि बीच में पृथ्वी आ गया और पृथ्वी की परछाई चांद पर पड़ने लगी है, इसीलिए चांद जो है वो ढका हुआ दिखाई दे रहा है और उसी को बोलते हैं हम लोग चांद ग्रहण, चंद्र ग्रहण, हिंदी में चंद्र ग्रहण होता है, ठीक है। तो I think आप लोगों को समझ में आया। अब हम लोग समझते हैं कि 2009 ईस्वी में, 2009 में जो सूरज ग्रहण लगा था उसकी क्या खासियत थी। पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट। अब आगे समझिए, देखिए 2009 का सूरज ग्रहण इक्कीसवीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था। 2009 में जो सूरज ग्रहण लगा था वो 21वीं सदी का सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था। ऐसा सूरज ग्रहण 100 सालों में एक बार लगता है, ठीक है, जो 2009 ईस्वी में लगा था सूरज ग्रहण, और 22 जुलाई 2009 को लगा था ये सोलर इक्लिप्स। तो देखिए आगे पढ़िए, अमेरिका के साइंसी अदारा नासा, साइंस का इंस्टीट्यूट था जिसका नाम था नासा और अभी भी है नासा। नासा के एक साइंसदां जे एंडरसन जो 20 सालों से तहकीक कर रहे थे, इस नासा के एक साइंटिस्ट थे साइंसदां जिनका नाम था जे एंडरसन। तो ये जो जे एंडरसन है ना, 2009 में जो सूरज ग्रहण लगने वाला था उसके लिए ये 20 सालों से तहकीक कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे, ठीक है। और 2008 में इन्होंने 200 सफ़ात में दो सौ सफ़ात में, यहाँ पर में हो जाएगा, दो सौ सफ़ात में तफसीली से रिपोर्ट पेश की। इन्होंने 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण का 20 सालों से रिसर्च कर रहे थे, कैसा होगा वो सूरज ग्रहण, और रिसर्च कर कर उन्होंने 2008 में, यानी कि जिस दिन, जिस साल 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला था ना, तो एक साल पहले 2008 में ही उन्होंने 200 सफ़ात यानी कि 200 पे, 200 पेज का एक रिपोर्ट पेश की। और उस रिपोर्ट में उन्होंने ये मतलब 2009 में लगने वाले सूरज ग्रहण के बारे में लिखा था कि 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला सूरज ग्रहण कैसा होगा, कितना खतरनाक होगा। और उसके बाद से उन्होंने उसी रिपोर्ट में बताया था कि सूरज ग्रहण जो 2009 में लगने वाला है उसको देखने का जो सबसे अच्छा जगह, मुनासिब तरीन जगह है जहाँ से आप साफ साफ सूरज ग्रहण को देख सकते हैं, वो है Taregna. ठीक है, और जब Taregna का नाम आया तो फिर से aaryabhatt का नाम उभर कर सामने आया, क्योंकि aaryabhatt का रिसर्च सेंटर Taregna ही में ही था। तो सभी लोगों को मालूम चला कि शायद इसी वजह से aaryabhatt जो है अपना रिसर्च सेंटर Taregna में ही खोले थे, ताकि वो वहाँ पर तारों और प्लानेट, तारों और सैयारों का तहकीक कर सके, रिसर्च कर सके। सभी लोगों को ये मालूम चल गया कि हाँ, वाकई में aaryabhatt क्या साइंटिस्ट थे। जुलाई 2009 के पूरे महीने में मुल्की गैर मुल्की अखबार में ये खबर छापे जाने लगे कि 22 जुलाई 2009 को सूरज ग्रहण लगने वाला है। अपने मुल्क में भी, हिंदुस्तान में भी और दूसरे मुल्क में भी चारों तरफ न्यूज़पेपर यानी कि अखबार और न्यूज़ चैनल के ज़रिए ये चारों तरफ खबर फैल खबर फैल गया था कि हाँ 2009 में 22 जुलाई 2009 को सूरज ग्रहण लगने वाला है और चारों तरफ शोर मच गया था। ठीक है, जो कि सबसे बड़ा सूरज ग्रहण था। और मुल्क और गैर मुल्क के साइंसदां जुलाई 2009 को बिहार के राजधानी पटना पहुंचने लगे। जितने भी अपने हिंदुस्तान के साइंटिस्ट थे और दूसरे देश के साइंटिस्ट थे, वो जो है जुलाई 2009 को बिहार का जो राजधानी है पटना, वहाँ पर पहुंचने लगे, क्योंकि पटना में ही तो Taregna है, तो Taregna में जाकर उनको देखना था सूरज ग्रहण, तो इसीलिए वो पटना पहुँचने लगे। और उसके बाद से अमेरिका के नासा और इसरो जैसे साइंसी तहकीकी अदारा, अमेरिका का जो नासा और इसरो जो साइंसी तहकीकी यानी कि रिसर्च सेंटर है, रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वो उदारा से साइंटिस्ट यानी कि रिसर्च इंस्टीट्यूट से बड़े बड़े साइंटिस्ट जो है वो और पोलैंड के साइंटिस्ट यानी कि पोलैंड के साइंसदान जो है वो भी पहुंचने लगे। नासा और इसरो और पोलैंड के बड़े बड़े साइंटिस्ट भी पटना आने लगे किस सूरज ग्रहण को देखने के लिए। और यहाँ तक कि नैनीताल के रिसर्च इंस्टीट्यूट के साइंसदान भी पहुँचे। नैनीताल का जो रिसर्च इंस्टीट्यूट था वहाँ के भी बड़े बड़े साइंटिस्ट पहुँचने लगे पटना में, क्योंकि उनको सूरज ग्रहण देखना था Taregna में जाकर। ठीक है, और उसके बाद से हज़ारों हज़ारों की तादाद में आम लोग भी खास किस्म का चश्मा लगाए इंतज़ार कर रहे थे कि कब सूरज ग्रहण लगेगा। हज़ारों लोग जो है सूरज ग्रहण देखने वाला एक अलग टाइप का चश्मा आता है, तो वो चश्मा पहनकर इंतज़ार कर रहे थे कि कब सूरज ग्रहण लगेगा। और सूरज ग्रहण जो है उसका टाइमिंग कब था, सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट अंठावन सेकेंड पर वो सूरज ग्रहण लगेगा, लगने वाला था। और सभी लोग इंतज़ार कर रहे थे पहले से ही चश्मा पहनकर कि चलो अब सूरज ग्रहण हम लोग देखेंगे। और फाइनली समय आ ही गया, सुबह पाँच बजकर उनतीस मिनट और अंठावन सेकेंड का वो लम्हा आ ही गया। लेकिन वो हुआ ये कि सूरज ग्रहण लगने से कुछ ही मिनट पहले बहुत तेज आंधी, तूफान, बारिश आने लगी और उसके बाद से चारों तरफ अंधेरा हो गया, ठंड लगने लगी। जितने भी जानवर थे, चिड़े, पक्षियाँ वगैरह, वो मतलब डर कर फिर से अपने घोंसले में वापस घुस गए लोग। पूरा चारों तरफ अंधेरा, तेज हवाएं और बारिश, और ऐसा लग रहा था कि फिर से रात हो गई है, इतना अंधेरा हो गया था। दिन होते हुए भी ऐसा लग रहा था कि फिर से रात हो गई है, ठीक है। और इस तरह जो है सूरज ग्रहण को कोई नहीं देख पाया। इतने बड़े बड़े साइंटिस्ट नासा, इसरो से, पोलैंड से, नैनीताल से इतने बड़े बड़े साइंटिस्ट आए थे और उसके बाद से इतने सारे हज़ारों की तादाद में लोग आए थे, वो जो है सूरज ग्रहण को नहीं देख पाए, ठीक है, क्योंकि क्लाइमेट ही पूरी तरीके से चेंज हो गया। ऐसा लग रहा था कि फिर से रात हो गई है और सभी बारिश हो रही थी और तेज़ हवाएं चल रही थी, तूफान वगैरह आ गया था, ठीक है। तो अब इस तरह का सूरज ग्रहण देखने के लिए आप लोगों को फिर से 123 सालों का इंतज़ार करना पड़ेगा। देखिए 123 सालों का इंतज़ार करना पड़ेगा। अब 123 साल के बाद पता नहीं हम लोग ज़िंदा रहेंगे कि मरेंगे, ये कौन जानता है, लेकिन इतना तो फिक्स है कि 123 साल हम लोग मतलब ज़िंदा नहीं रह पाएंगे, मरना तो फिक्स है। अब अगले वाले जनरेशन के जितने भी स्टूडेंट हैं वो भले देख पाएंगे, अगले जनरेशन के जितने भी साइंटिस्ट हैं वो देख सकेंगे, लेकिन हम लोगों के नसीब में नहीं लिखा है। और क्या पता कि जब एक सौ तेईस साल के बाद जो सूरज ग्रहण लगे उसको जब देखने के लिए लोग इंतज़ार करें तो वो लोग भी नहीं देख पाए। इसी तरह मत हो जाए कि तेज़ आंधी तूफान आ जाए और फिर से यही वाला मोमेंट जो 2009 में हुआ था कि कोई नहीं देख पाया था, बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे सूरज ग्रहण को देखने के लिए और कोई नहीं देख पाया, बिल्कुल उसी तरह 123 साल के बाद ना देखने को मिल जाए, ठीक है। तो जैसा भी हो, यहीं पर आप लोग का चैप्टर जो है वो कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और उसके बाद से वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।